हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए TRIPLE INTEGRAL का फर्स्ट लेक्चर लेके आया हूं। हालांकि ये लेक्चर फिफ्थ लिखा जाएगा क्योंकि लेक्चर फोर तक मैं कवर करा चुका हूं। लेक्चर फोर में मैंने आपको top most question polar form के दिए थे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और लेक्चर वन से आपको देखना है तो ये जो DOUBLE INTEGRAL या MULTIPLE INTEGRAL का चैप्टर है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और क्लियर समझ में आएगा। तो आज हम TRIPLE INTEGRAL लेके चलेंगे, बताएंगे आपको TRIPLE INTEGRAL की लिमिट कैसे लगाते हैं, यदि इक्वेशन दे रखी हो तो लिमिट निकालते कैसे हैं। उम्मीद करता हूं ये लेक्चर आपको जरूर पसंद आएगा। और लेक्चर सिक्स में आपको टॉप मोस्ट कौन कौन सी थ्योरम और क्वेश्चन देने वाला हूं वो भी आज ही बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं TRIPLE INTEGRAL. सबसे पहले बताएंगे आपको सिंगल INTEGRAL का मतलब, फिर DOUBLE INTEGRAL का मतलब और फिर TRIPLE INTEGRAL का मतलब। चलिए, अगर आप निकालते हैं सिंगल INTEGRAL तो सिंगल INTEGRAL का मतलब है किसी की लेंथ निकालना। यहां जीरो से लेकर इसकी लिमिट कितनी है ए, तो इसकी लेंथ निकालेंगे लिमिट जीरो से ए और केवल यहां dx होगा। इसे हम क्या कहते हैं, किसी की लेंथ निकालना। क्लियर। अगर हम डबल इंटीग्रेशन तो क्षेत्रफल यानी एरिया निकालते हैं। अगर एरिया निकालेंगे तो हमें कोई रेक्टेंगल वगैरह बनाना होगा। यहां जीरो जीरो से यहां ए और इधर बी, यहां पॉइंट ए बी बन जाते हैं। तो डबल इंटीग्रेशन निकालेंगे तो एक्स एक्सिस के लिए लिमिट क्या होगी, जीरो टू ए, और फिर वाई एक्सिस के लिए लिमिट होगी जीरो टू बी। क्षेत्रफल निकालने के लिए dx dy, इसे हम एरिया कहते हैं किसी भी कर्व का। कोई भी कर्व निकाले उसका एरिया अगर INTEGRAL के द्वारा निकालेंगे तो आपको डबल इंटीग्रेशन लगाना होगा। अब बात आती है TRIPLE INTEGRAL की, तो TRIPLE INTEGRAL में आपको वॉल्यूम निकालना होगा। तो उसमें हम थ्री साइड बनाते हैं ऐसे, ये X axis, Y axis, Z axis, और यहां मैं एक क्यूब बना देता हूं जिसका आप वॉल्यूम निकालेंगे और इसकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई होगी dx, dy और dz। हम कह रहे हैं कोई भी पार्ट है उसका ये एलिमेंट्री वॉल्यूम है, तो उसके लिए TRIPLE INTEGRAL क्या करेंगे, यहां से इस एक्सिस पर लिमिट मान लीजिए जीरो टू ए, यहां से इस एक्सिस के लिए लिमिट जीरो टू बी, इस एक्सिस के लिए लिमिट जीरो टू सी, और ये वॉल्यूम होगा तो dx, dy, dz, इसे हम क्या कहते हैं, वॉल्यूम। अब यहां में सब लिमिट दिखाई देती है, कैसे, ये x की लिमिट थी, यहां ये x की लिमिट और ये y की लिमिट, यहां x की लिमिट, ये y की और ये z की। तो इस कंडीशन में हम लिमिट रखते हैं। वैसे अगर लिमिट कांस्टेंट हो तो आप किसी के रेस्पेक्ट इंटीग्रेशन कर सकते हैं, बशर्ते लिमिट अगर एक्स वाई जेड में है तो वहां आपको देखना पड़ेगा। जैसे मैंने एक क्वेश्चन ले लिया, लिमिट जीरो टू वन Zero to one minus x, zero to one minus x minus y, ये कोई फंक्शन है एफ एक्स वाई जेड, यहां डी जेड, डी वाई और डी एक्स, इसमें सभी वेरिएबल है इसको छोड़कर। ऐसी कंडीशन में आपको कैसे ये मालूम पड़े कि ये हमें किसके रेस्पेक्ट इंटीग्रल करना है, ये किसके रेस्पेक्ट और ये किसके रेस्पेक्ट। देखिए अगर लिमिट में x और y है तो आप इंटीग्रेशन x और y के रेस्पेक्ट नहीं कर सकते, किसके रेस्पेक्ट करेंगे, z के रेस्पेक्ट करेंगे, तो ये z की लिमिट हो जाएगी। अगर लिमिट x में दे रखी है, z तो खत्म हो गया क्योंकि z की मिल गई, अब y और x बचा, यहां लिमिट x में है तो x के रेस्पेक्ट नहीं कर सकते, किसके करेंगे फिर, y के, तो यह लिमिट आपकी y बराबर हो गई। अब यह बची आपकी सिंगल फिर x की। इस प्रकार लिमिट देखते हैं। अगर इक्वेशन दे रखी हो कोई तो ऐसी कंडीशन में यह लिमिट भी आप कैसे निकालेंगे। जैसे अगर मैं आपसे कहता हूं ये x plus y plus z equal to a और यहां लिख दिया x y z पॉजिटिव, इसका मतलब है x की वैल्यू जीरो या जीरो से बड़ी है। अब हमें यहां x की लिमिट कैसे निकालें, y की कैसे और z की कैसे। यहां लिख रहा है x plus y plus z equal a, इसका मतलब है x equal y equal z equal zero से शुरू हो रही है। अगर आप x की लिमिट निकालेंगे इसकी तो इस अगले टर्म को आप जीरो समझेंगे, तो क्या बचा यहां x इक्वल टू ए, शुरू कहां से हो रही है, जीरो से, तो x की लिमिट होगी जीरो से लेकर a तक। जिसकी लिमिट आप निकाल लेते हैं उसे आगे भेजेंगे, तो क्या बचा यहां y plus z equal to a minus x. अब आपने जैसे यहां x की लिमिट निकाली तो ये जीरो, अब यहां y की लिमिट निकालेंगे तो इसे जीरो समझेंगे, तो y इक्वल हो गया, कहां से शुरू हो रही है, जीरो से, जीरो से लेकर y का मान कितना हो गया, a माइनस एक्स। अब y की वो भी आगे भेज दो क्योंकि अब z की निकालनी है, तो z बराबर हो गया a minus x minus y, और z की भी जीरो से शुरू है तो इसका मतलब z equal zero to a minus x minus y. तो इस प्रकार हम लिमिट निकाल लेते हैं। वैसे मैं अब जब क्वेश्चन बताऊंगा तो हर क्वेश्चन में डिटेल में लिमिट समझाऊंगा, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट लीजिए, क्वेश्चन नंबर वन देखिए। चलिए तो क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। Question number one, so that limit zero से वन, जीरो से टू, वन से लेकर two, x square y z d z d y d x equal to one. ये प्रूफ करके दिखाना, इसका आंसर वन होगा। सभी की लिमिट कांस्टेंट है, तब आप बेधड़क ये रूल अपनाएंगे। ये x की लिमिट है, ये y की और ये z की, यही रूल लगाऊंगा। देखिए तो लिमिट जीरो से लेकर वन, जीरो से लेकर टू, ये z की लिमिट है तो इसका इंटीग्रेशन होगा z square upon two. Limit आप लगाइए वन से लेकर टू, क्या बचा इधर x square y dy और dx। यहां रखेंगे दो, दो दूनी चार, माइनस एक, तीन बटे दो, तो थ्री अपॉन टू बाहर, लिमिट जीरो टू वन, जीरो से टू, यहां बचा x square y d y d x. फिर समझ लीजिए यहां टू रखोगे तो फोर, माइनस लोअर लिमिट रखोगे वन, तो four minus one three upon two. ऐसे सॉल्व कर लेते हैं। अब मुझे ये लिमिट y की है तो इसका इंटीग्रल करना है, three upon two limit zero to one, इसका integration y square upon two, limit zero से टू, बचा यहां एक्स स्क्वायर डी एक्स। यहां रखोगे टू टू जा फोर, फोर के आधे टू, तो बाहर निकल के आएगा कितना आंसर, फोर के आधे two, limit zero to one, बचा यहां x square d x, two से टू कट गया थ्री, इसका integral x cube upon three, zero to one, three से थ्री वन रखोगे तो वन, यही इसका आंसर है। क्लियर, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर टू देखिए, question number two, evaluate limit y equal to zero से लेकर थ्री, x इक्वल जीरो से लेकर टू, z इक्वल जीरो से लेकर one, x plus y plus z बाहर dx dy dz। अब इस क्वेश्चन में ऑलरेडी लिमिट बता रखी है, ये y के लिए रखोगे, ये x के लिए और ये z के लिए। चलिए, तो y की लिमिट हो गई जीरो से थ्री और ये x की लिमिट है जीरो से टू, z के रेस्पेक्ट करना है तो यहां z के रेस्पेक्ट करेंगे तो x प्लस y कांस्टेंट है, और जैसे पांच का इंटीग्रेशन आप पांच एक्स करते थे, z के रेस्पेक्ट के लिए x y कांस्टेंट माना जाएगा, तो यहां इंटू z आएगा प्लस इस z का integration z square upon two, limit हो गई जीरो से वन, बचा आपका dx और dy। यहां तक कोई परेशानी नहीं हुई होगी। आगे देखिए, लिमिट जीरो से लेकर थ्री, जीरो से लेकर टू, एक रखोगे तो यहां x प्लस वाई, यहां एक रखोगे एक बटे दो, जीरो रखोगे ये जीरो ये जीरो, यानी टोटल जीरो। अब आपके पास ये बचा, <coughs> ये लिमिट x की है, अब इसका x के रेस्पेक्ट इंटीग्रल करेंगे, ठीक है। तो इंटीग्रल देखिए इसका x के रेस्पेक्ट जीरो से थ्री, इसका तो इंटीग्रल हो गया x स्क्वायर अपॉन टू, ये y प्लस एक बटे दो कांस्टेंट रहा और कांस्टेंट का इंटीग्रेशन x। अब लिमिट हो गई जीरो से टू, यहां केवल dy रहा। देखो ये मैंने अब x के लिए लगाई थी और ये वाली z के लिए, जहां x है x की जगह पे टू रख दो और लोअर लिमिट जीरो, तो जीरो से लेकर थ्री, यहां टू रखोगे टू टू जा फोर, फोर के आधे टू प्लस y प्लस एक बटे दो, यहां रखोगे तो टू हो जाएगा, और जीरो रखोगे ये जीरो सब जीरो, तो यही बचा इंटू dy। Limit zero से लेकर three, two plus y plus two से टू कट गया वन, और इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो ये टू वाई। दोबारा लिख सकता हूं, टू प्लस टू की इसमें मल्टीप्लाई करोगे टू वाई, इसमें करोगे तो वन, ये हो गया dy। वन और टू कितना हुआ थ्री, इंटीग्रल करोगे तो वाई, इसका integration two y square upon two, limit यहां जीरो से थ्री, थ्री रखोगे थ्री थ्री जा नाइन प्लस इस टू से टू थ्री थ्री जा नाइन, इसका आंसर आ गया एटीन। तो क्लियर समझ में आ रहे हैं, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। आइए क्वेश्चन नंबर थ्री लेते हैं। क्वेश्चन थ्री में भी एवोल्यूट लिमिट जीरो से वन, वाई स्क्वायर से वन, जीरो से one minus x, x d z d y और डी एक्स। यहां ऑलरेडी डी जेड लिख रहा है, डी वाई डी एक्स, पहले डी जेड खत्म करेंगे, फिर डी वाई करेंगे और लास्ट में आप डी एक्स खत्म करेंगे। क्लियर? चलिए आइए, तो लिमिट जीरो से लेकर वन, वाई स्क्वायर से लेकर वन, ये तो कांस्टेंट है, हम जेड के रेस्पेक्ट कर रहे हैं तो ये आएगा लिमिट जीरो से वन माइनस एक्स, बचा यहां dy और dx। लिमिट जीरो से वन, वाई स्क्वायर से वन यहां रखोगे तो x ब्रैकेट में वन माइनस एक्स, जीरो रखोगे जीरो dy dx। अब इसका हमें x के रेस्पेक्ट करना है क्योंकि y में लिमिट है, किसमें लिमिट है, y में, जबकि इसके अकॉर्डिंग क्या है, यहाँ dy आना चाहिए था, तो यहाँ चेंजिंग कर दिया उसने, क्योंकि लिमिट अगर y में है तो y के रेस्पेक्ट इंटीग्रल नहीं कर सकते, x के रेस्पेक्ट आप इंटीग्रल करेंगे। आइए करते हैं, तो लिमिट जीरो टू वन, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे x और इंटीग्रेशन करेंगे तो ये आएगा, इसमें मल्टीप्लाई करेंगे इसकी एक्स स्क्वायर, इंटीग्रेशन करेंगे x cube upon three, limit आप लगाएंगे वाई स्क्वायर से लेकर वन और बचा dy, क्योंकि मैंने x के रेस्पेक्ट किया है तो यहां dy बचा। क्लियर? लिमिट रखिए यहां पर जीरो से वन, यहां वन रखेंगे तो वन बाई टू, यहां वन रखेंगे one by three, minus lower limit यहां वाई स्क्वायर रखेंगे तो y की पावर फोर अपॉन टू, यहां रखेंगे तो y की पावर सिक्स अपॉन थ्री और बाहर dy। लिमिट जीरो से लेकर वन, यहां आया three minus two one by six minus, यहां आप लिमिट रखेंगे, इसका इंटीग्रल करेंगे अभी तो यहां तो ये खोलेंगे माइनस के y four upon two minus minus plus y seven upon three y six. अब इस पूरे का इंटीग्रल करेंगे, मैंने ये सॉल्व कर दिया, ये minus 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 plus, simple integral है, one upon six y, y की पावर फाइव अपॉन फाइव टू जा टेन प्लस वाई की power seven upon seven three जा ट्वेंटी वन। लिमिट जीरो से वन, यहां वन रखेंगे तो वन बाई सिक्स, यहां वन रखेंगे वन बाई टेन, यहां वन रखेंगे प्लस के वन बाई ट्वेंटी वन। आप अपने घर इसे सॉल्व करेंगे मेरे बच्चों तो फोर अपॉन पैंतीस आंसर आएगा। क्लियर? तो ये क्वेश्चन कैसा लगा प्लीज एक कमेंट करना, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। एवोल्यूट लिमिट जीरो से वन, जीरो से one minus x, one minus x minus y, x y z, d z, d y d x. अब थोड़े थोड़े स्टैंडर्ड क्वेश्चन बढ़ा रहे हैं आगे को। अगर आप चाहते हैं कि Integral Calculus पूरा हमारे पास सॉल्यूशन आ जाए 95% तक, तो चैनल की मेंबरशिप लेनी होगी, तभी सारी वीडियो आपको ओपन हो सकती हैं। वैसे मैं 50% अपने व्यूवर्स को 100% देता हूं, लेकिन 50% वीडियो उनको जाके जो मुझे फीस देते हैं, इसीलिए मैं पूरा कंप्लीट वीडियो देता हूं, सारे क्वेश्चन देता हूं। मैंने देखा है जो और यूट्यूबर हैं उनकी जो वीडियो 20 से 30% मिलेगा चैप्टर का बस, लेकिन मैं आपको 90% दूंगा। अगर मैं आपको 90% दूं और मेंबरशिप न लगाऊं तो मेरी कोचिंग बंद हो जाएगी, तो फिर मेरा खर्चा कैसे चलेगा। इसीलिए मैंने बहुत कम फीस रखी है, एक बुक की कीमत के बराबर फीस रखी है। आपको लेना है फुल कोर्स बीएससी एमएससी वाला लेवल, तभी आपको सारी वीडियो मिलेंगी। फुल कोर्स बीएससी एमएससी वाला लेवल लेंगे, चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, ज्वाइन पर क्लिक करेंगे और फुल कोर्स बीएससी एमएससी वाला लेवल लेंगे, जिससे सारी वीडियो ओपन हो जाए। मैं 95% तक आपको दूंगा और दो राइटर की बुक लेके चलता हूं, लेकिन बुक नहीं बता सकता, आप पर किसी भी राइटर की बुक हो सारे क्वेश्चन मिलेंगे, आगे पीछे हो जाएंगे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। चलिए देखिए, तो यहां एक्स और वाई दोनों हैं तो जेड के रेस्पेक्ट करेंगे। किसके करेंगे? जेड के रेस्पेक्ट। तो लिमिट जीरो से वन, जीरो से one minus x, x y तो यही रहने दो, जेड का इंटीग्रेशन हो गया z square upon two, limit zero से one minus x minus y, बचा dy और dx। इस वन बाई टू को आप इधर ले आइए, लिमिट जीरो से one, one minus x, x y, यहां रखेंगे तो one minus x minus y का होल स्क्वायर, जीरो रखते तो जीरो हो जाता, dy और dx। अब एक काम करते हैं, थोड़ा सिंपल करने के लिए इसको करते हैं, खोलते हैं, लेकिन इसे हम किस टर्म में खोलेंगे, इसको एक टर्म मानेंगे और इसको एक, तो आप खोलेंगे a माइनस बी के होल वर्ग से, तो वन अपॉन टू लिमिट जीरो से वन, जीरो से one minus x, x y, ये वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर प्लस के वाई स्क्वायर माइनस के two one minus x into y, बाहर dy d x. यहां लिमिट x में है तो y के रेस्पेक्ट करना होगा, तो इस y के अंदर मल्टीप्लाई कर दो, इस x से कोई मतलब नहीं है, तो कांस्टेंट है क्योंकि हम y के रेस्पेक्ट करेंगे। तो one upon two limit zero to one, x तो मैंने यही ले लिया, इसमें करेंगे हम वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर इंटू वाई, इसमें करेंगे तो y cube minus two one minus x, इस y की इसमें करेंगे तो वाई स्क्वायर। अब आप इसका y के रेस्पेक्ट इंटीग्रल करेंगे, केवल और केवल y के, क्यों? क्योंकि लिमिट x में है। तो वन अपॉन टू लिमिट जीरो से वन, ये तो हमारा कांस्टेंट था, करिए इसका इंटीग्रेशन, यहां इंटीग्रेशन भूल गए हम, लिमिट जीरो से one minus x into x, तो इसका इंटीग्रेशन ये तो कांस्टेंट है, इसका हो गया वाई स्क्वायर अपॉन टू और लिमिट आएगी जीरो से लेकर वन माइनस एक्स। इसका integration y four y four, limit आएगा जीरो से one minus x, minus two one minus x, इसका integration y cube upon three, limit zero to one minus x और बाहर रह गया डी एक्स। अब जहां जहां y लिख रही है वहां वन माइनस एक्स करिए, तो वन अपॉन टू जीरो से वन एक्स, यहां आप रखेंगे तो एक बटे दो वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर और इसमें रखेंगे तो वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर, यहां रखेंगे तो वन माइनस एक्स की power four upon four minus two, यहां रखेंगे तीन और एक ये रही, तो वन माइनस एक्स की power four upon three, zero रखेंगे ये जीरो ये जीरो ये जीरो, टोटल जीरो हो जाएगा लास्ट का डी एक्स। अब इसमें वन माइनस एक्स की पावर फोर फोर फोर, तो ये कॉमन आ जाएगा, क्या बचेगा one upon two zero to one x, one minus x की पावर फोर कॉमन, यहां बचा वन अपॉन टू, यहां बचा वन बाई फोर, यहां बचा माइनस के टू अपॉन थ्री, ये कांस्टेंट बाहर dx। इसे यहां रफ पे सॉल्व कर लो, एलसीएम हो गया ट्वेल्व, यहां हो जाएगा सिक्स, यहां हो जाएगा थ्री, यहां हो जाएगा एट, कितना बचा वन अपॉन ट्वेल्व, ये वन अपॉन ट्वेल्व और ये टू, तो one upon twenty four limit zero से वन, इसे आप लिख सकते हैं x की power two minus one, one minus x की पावर इसे लिख सकते हैं five minus one d x. अब आप कहेंगे सर ऐसा क्यों किया, इसके लिए भी फॉर्मूला है बीटा एंड गामा फंक्शन, इसलिए किया जीरो टू वन एक्स की power m minus one minus x की power n minus one d x होता है gamma m gamma n upon gamma m plus n. अब यहां देखो वन पावर थी तो मैंने टू माइनस वन कर दिया, चार थी तो फाइव माइनस वन। अब m की जगह पर टू रखोगे, n की जगह पर फाइव, यहां ले लीजिए one upon twenty four gamma m की जगह पर टू रखेंगे, n की जगह पर फाइव, नीचे दोनों को प्लस करेंगे सेवन। सॉल्व करिए वन अपॉन ट्वेंटी फोर, इसका वन इसे करेंगे फोर थ्री टू वन, अपॉन इसे खोलेंगे six five four three two one. अगर आप गामा नहीं जानते तो जैसे गामा दस है तो उसका मान जो होगा फैक्टोरियल नाइन होगा, फैक्टोरियल तो इंटर में खोलना आता होगा। गामा बारह की वैल्यू फैक्टोरियल ग्यारह होगी। ऐसे ही मैंने लिखा है, ये गामा फाइव था तो फैक्टोरियल फोर खोल दिया, ये गामा सेवन था तो फैक्टोरियल सिक्स खोल दिया, ये गामा टू था तो फैक्टोरियल वन, वन की वैल्यू वन होती है। इसमें से थ्री टू जा सिक्स से ये कटे, इससे ये कटा, ये थर्टी, थर्टी की मल्टीप्लाई इसमें करोगे चौबीस तीन बहत्तर, ये इसका आंसर हो गया। तो उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन क्लियर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में देखियो कितने मजेदार क्वेश्चन दूंगा आपको, और वो आज ही दिखाऊंगा।
क्वेश्चन नंबर फाइव लीजिए, लिमिट जीरो टू फोर, जीरो से टू अंडर रूट जेड, जीरो से लेकर four z minus x square, यहां रखो डी वाई, फिर डी एक्स और फिर डी जेड। यहां रखा था क्वेश्चन में d z d y d x, पर मैंने चेंज कर दिया है। पूछिए क्यों? क्योंकि यहां जेड और एक्स में लिमिट है तो वाई के रेस्पेक्ट होगा। क्लियर? तो लिमिट जीरो टू फोर, जीरो से टू अंडर रूट जेड, इसका इंटीग्रेशन वाई हो गया और लिमिट लगाओगे four z minus x square, यहां डी एक्स और डी जेड। चलिए अब यहां लिमिट रखिए जीरो टू फोर, जीरो से टू अंडर रूट जेड, यहां रखेंगे तो ये four z minus x square d x और डी जेड। यहां जेड में लिमिट है तो एक्स के रेस्पेक्ट करेंगे, इसीलिए मैंने यहां डी एक्स पहले लिख दिया है। अब इस कंडीशन में आपको टफ लग रहा होगा, मैं एक ट्रिक बताऊंगा, देखिए। यही मान लीजिए two under root z equal to a, square करिए तो four z equal to a square रख दीजिए इसमें, जीरो से फोर ये हो गया ए और यहां हो गया a square minus x square d x, बाहर डी जेड। ये तो फॉर्मूला है, बताइए क्या ये फॉर्मूला आपको याद है? सच बताना, कमेंट करना। लिमिट जीरो से four x upon two under root के अंदर a square minus x square plus a square upon two sine inverse x upon a, limit zero to a बाहर डी जेड। ये मैंने फॉर्मूला लगा दिया। लिमिट जीरो टू फोर, आप यहां ए रखेंगे तो ए माइनस ए जीरो, क्या बचा यहां ए स्क्वायर अपॉन टू, यहां ए रखेंगे तो साइन इनवर्स वन, और साइन इनवर्स वन वैल्यू होती है मेरे बच्चों पाई बाई टू की, और जीरो रखोगे ये जीरो ये जीरो सब जीरो, बचा डी जेड। बाहर इसमें से कॉमन आया pi by four, limit zero से फोर, क्या बचा ए स्क्वायर, ए स्क्वायर की वैल्यू आप रख दीजिए पाई बाई फोर, जीरो से four, four z d z, pi by four, four इसका integration z square upon two, limit zero to four, इससे ये कट गया टू बार, टू से ये कट गया, चलिए बाद में कर लेंगे पाई बाई फोर, यहां चार चौक सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, और इससे बत्तीस कट गया आठ बार, यही इसका आंसर है। क्लियर? तो ये फाइव क्वेश्चन आपको कैसे लगे एक कमेंट करना, और लेक्चर सिक्स में टॉप मोस्ट क्वेश्चन कौन कौन से हैं उनकी एक झलक आप देखते जाना, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो लेक्चर सिक्स में कौन कौन से टॉप मोस्ट क्वेश्चन है वो देख लीजिए। डिरिचलेट इंटीग्रल को डिफाइन किया है, प्रूफ करके दिखाया है, इसके इक्वल ये होता है, इसी पर बेस्ड सारे क्वेश्चन होते हैं। फिर ये लियोवोलीज एक्सटेंशन है डिरिचलेट इंटीग्रल का, ये भी मैंने आपको प्रूफ करके दिखाया है। Triple integration f x plus y plus z, bracket के बाहर एक्स की पावर एल माइनस वन, वाई की power m minus one, z की power n minus one, d z d x d y equal ये होता है। ये दोनों ही आर्टिकल टॉप मोस्ट हैं।
इसके बाद ये क्वेश्चन मैंने प्रूफ करके दिखाया है, यहां होल पावर क्यू है, ये लिमिट है। फिर मैंने इस सरफेस का वॉल्यूम यानी TRIPLE INTEGRAL से इसे कैसे सॉल्व करेंगे ये प्रूफ किया है। फाइंड द वैल्यू लॉग इसकी वैल्यू दिखाई है, जबकि एक्स वाई जेड पॉजिटिव और x plus y plus z is less than and equal one, यहां से लिमिट निकलती है जो मैंने शुरू में लिमिट बताई थी। फिर ये वॉल्यूम पूछा है एलिप्सॉइड का और फिर ये प्रूफ करा रहा है। ये सभी टॉप मोस्ट क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट लॉन्ग क्वेश्चन में आने वाली क्वेश्चन है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए।